हेलो विद्यार्थियों, LV Classes के इस नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस लेक्चर में फिजिक्स के चैप्टर नंबर सिक्स के जो है न्यूमेरिकल यहाँ पर सॉल्व करवाए जाएंगे। तो इसमें यहाँ पर क्वेश्चन लिया गया है कि किसी कुंडली से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स यहाँ पर आपको दिया गया है फाई बराबर एक्स टी स्क्वायर है तथा टी बराबर तीन सेकंड पर प्रेरित विद्युत वाहक बल नौ वोल्ट है, एक्स का मान ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर आपको एक्स का मान जो है ज्ञात करना है। इसके अलावा ध्यान दीजिए यहाँ पर t बराबर दिया गया है तीन सेकंड। इसके अलावा विद्युत वाहक बल इसे हम लोग लिखते हैं E से, E बराबर दिया गया है यहाँ पर नौ वोल्ट, ये आपको दिया गया है। इसके अलावा ध्यान दीजिए यहाँ पर दिया गया है फाई बराबर एक्स टी स्क्वायर, इतना आपको दिया गया है। तो यहाँ पर जो दिया गया है इसका आप t के सापेक्ष अवकलन करिए। तो यहाँ पर आप लिखेंगे differentiation with respect to t, इसका मतलब है t के सापेक्ष अवकलन करने पर। तो ये हो जाएगा d फाई बटे डी टी। जब अवकलन करेंगे फाई का टी के सापेक्ष तो ये हो जाएगा d phi by d t. उसी प्रकार से यहाँ पर यदि टी के सापेक्ष कर रहे हैं तो x का यहाँ पर अवकलन नहीं होगा, यहाँ पर जो अवकलन होगा वो अवकलन होगा यहाँ पर टी स्क्वायर का। तो अब ध्यान दीजिए ये हो जाएगा डी फाई बटे डी टी बराबर यहाँ पर दिया गया है x इंटू, अब ध्यान दीजिए टी स्क्वायर है, टी स्क्वायर का जब आप अवकलन करेंगे तो इसका अवकलन आ जाएगा टू टी, ये होता है यहाँ पर इसका अवकलन। तो ये आप लोग याद रखिएगा। यहाँ पर ध्यान दीजिए फार्मूला आपको याद रखना है, फार्मूला ये होता है d by d x, x की पावर एन बराबर होता है एन एक्स की पावर एन माइनस वन, इतना होता है। यानी कि जो पावर वाली संख्या होती है वो आगे गुणे में लिखते हैं, उसके बाद यहाँ पर एन माइनस वन यानी कि उस पावर में वन घटाया जाएगा। उसी प्रकार ध्यान दीजिए यहाँ पर टी की पावर टू, तो पहले टू आगे लिखा गया, इसके बाद टी की पावर जब आप टू माइनस वन करेंगे तो वन आएगा, इसलिए यहाँ पर लिख दिया गया टू टी। तो ये इतना आ गया, यानी कि इससे आप ऐसा भी लिख सकते हैं टू एक्स टी, ये इतना हो गया। अब यहाँ पर जो मान है, अब ध्यान दीजिए इससे आप चाहे तो मान लीजिए समीकरण नंबर एक। अब ध्यान दीजिए यहाँ पर आप लिख सकते हैं चूंकि E बराबर ई बराबर होता है डी फाई बटे डी टी, ये होता है E बराबर d phi by d t, इतना होता है। तो इसमें ध्यान दीजिए अब इससे आप मान सकते हैं समीकरण नंबर दो। अब इसके बाद ध्यान दीजिए अब आप यहाँ पर लिखेंगे समीकरण एक व दो से।
ध्यान दीजिए यहाँ पर यहाँ पर ये दिया गया d phi by d t और आपने d phi by d t का ये वाला मान यहाँ पर ज्ञात किया है। तो अब यहाँ पर आपको रखना है इसमें मान, तो d phi by d t की जगह पर रखेंगे टू एक्स टी, तो ये हो जाएगा ई बराबर टू एक्स टी, इतना आ जाएगा यहाँ पर। अब ई इसका मान आपको क्वेश्चन में दिया गया है, ये आप देख सकते हैं ई बराबर आपको दिया गया है नौ वोल्ट, तो ई का मान आप रख देंगे यहाँ पर नौ, इसके बाद हो जाएगा टू, एक्स का मान आपको ज्ञात करना है और टी का मान भी आपको दिया गया है तीन सेकेंड, तो यहाँ पर आ जाएगा तीन। इस प्रकार से इतना हुआ, यानी कि इसका अगर आप गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा दो तीन छः, इसके बाद हो जाएगा एक्स, इतना हुआ। जब आप यहाँ से एक्स की वैल्यू ज्ञात करेंगे तो ध्यान दीजिए x बराबर ये जो छः है इसके बट्टे में आ जाएगा, यानी कि ये हो जाएगा नौ बट्टे छः। इससे अगर आप कैंसिल करेंगे तो ये हो जाएगा तीन तरीका नौ, तीन दूनी छः, तो ये आया तीन बट्टे दो। अगर आप दो से भाग कर देते हैं तो ये आ जाएगा एक दशमलव पाँच और ये यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन यहाँ पर है कि किसी समय टी पर एक कुंडली से संबद्ध तात्क्षणिक चुंबकीय फ्लक्स, यहाँ पर आपको चुंबकीय फ्लक्स का मान दिया गया है और फिर आगे दिया गया है समय टी बराबर टू सेकंड पर कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल ज्ञात कीजिए। प्रेरित विद्युत वाहक बल यानी कि ई का मान आपको यहाँ पर ज्ञात करना है और आपको यहाँ पर दिया गया है फाई बराबर four t cube minus five t square, इसके बाद माइनस टेन टी, फिर हो जाएगा यहाँ पर प्लस, यहाँ पर ध्यान दीजिए दिया गया सेवेंटी यानी कि सत्तर। तो यहाँ पर जो है आपको इसका टी के सापेक्ष अवकलन करना है जैसे अभी किया गया था। तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं differentiation with respect to t, यानी कि टी के सापेक्ष आपको यहाँ पर अवकलन कर देना है। तो यहाँ पर फाई दिया गया है, यहाँ पर जब आप अवकलन करेंगे तो ये हो जाएगा डी फाई बटे डी टी बराबर, यहाँ पर ध्यान दीजिए ये दिया गया है फोर, इस प्रकार से इतना हुआ। अब ध्यान दीजिए जब टी क्यूब का आप अवकलन करेंगे तो यहाँ पर ध्यान दीजिए थ्री पहले आगे आएगा, फिर टी की पावर थ्री माइनस वन करेंगे तो ये कितना हो जाएगा टू। इस प्रकार से अभी आपको फार्मूला बताया गया था, वहाँ पर अवकलन का वही यूज़ करना है। फिर माइनस यहाँ पर दिया गया फाइव, ये हो जाएगा। अब टी स्क्वायर का अवकलन करेंगे तो दो आगे लिखेंगे, फिर टी की पावर दो माइनस एक करेंगे तो यहाँ पर पावर में कितना आ जाएगा वन, इसके बाद माइनस यहाँ पर आ जाएगा दस, टी का अवकलन वन हो जाएगा। इसके अलावा ध्यान दीजिए यहाँ पर दिया गया है सत्तर, तो यहाँ पर ये जो एक कांस्टेंट वैल्यू है तो इसका अवकलन ज़ीरो हो जाएगा, यानी कि यहाँ पर ध्यान दीजिए d phi by d t बराबर यहाँ पर यह आएगा चार तीन बारह टी स्क्वायर इतना हो गया। इसके बाद पाँच दूनी दस, यहाँ पर ये हो जाएगा टी, इसके बाद माइनस यहाँ पर हो जाएगा दस, इतना हो गया। अब इसके बाद ध्यान दीजिए आप बता सकते हैं चूंकि ई बराबर होता है, फार्मूला होता है माइनस डी फाई बट्टे डी टी। इसके पहले वहाँ पर ध्यान दीजिए प्रयोग किया गया था, वहाँ पर माइनस नहीं लिखा गया था। अगर आप केवल परिमाण लिखेंगे तो वहाँ पर आपको माइनस चिन्ह यूज़ नहीं करना है। अगर आप परिमाण के अलावा पूरा फार्मूला लिखते हैं तो वहाँ पर आप माइनस यूज़ करेंगे। तो अब ध्यान दीजिए D phi by D T, यहाँ पर क्या लगा है माइनस, तो इसका मतलब यहाँ पर आप लिख सकते हैं माइनस ई बराबर यहाँ पर ध्यान दीजिए बारह गुणे टी स्क्वायर, टी का आप यहाँ से मान रखेंगे दो, तो यहाँ पर जब मान रखेंगे तो ये हो जाएगा दो दूनी चार। इसके बाद ध्यान दीजिए यहाँ पर दस गुणे टी का आप मान रखेंगे दो, तो यहाँ पर हो जाएगा दो, फिर माइनस दस, ये आएगा माइनस ई बराबर यहाँ पर बारह चौको अड़तालीस, फिर माइनस दस दूनी बीस, बीस और दस मिलके आ जाएगा तीस, यानी कि अड़तालीस से तीस घटाएंगे तो यहाँ पर आएगा अट्ठारह। तो जब ई का मान आप ज्ञात करेंगे तो ये माइनस इधर आ जाएगा, यानी कि ये हो जाएगा माइनस अट्ठारह वोल्ट। तो ये यहाँ पर जो है इसका आंसर हो जाएगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन है कि सौ फेरों वाली तथा तीन सौ ओम प्रतिरोध वाली एक कुंडली से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स 0.1 सेकंड में 0.6 वेबर से घटकर 0.4 वेबर रह जाता है। कुंडली के सिरों के बीच प्रेरित विभवांतर तथा उसमें प्रवाहित धारा का मान ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले ध्यान दीजिए फेरों की संख्या आपको दी गई है, यानी कि आप n बराबर यहाँ पर लिख सकते हैं सौ। इसके अलावा प्रतिरोध आपको दिया गया है आर, इसका मान आपको दिया गया है तीन सौ ओम। फिर यहाँ पर ध्यान दीजिए चुंबकीय फ्लक्स जो है जीरो दशमलव एक सेकंड में यहाँ पर दिया गया है जीरो पॉइंट वन सेकेंड, तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं डी टी, इसका मान आपको दिया गया है जीरो पॉइंट वन सेकेंड। चाहे तो आप डेल्टा टी भी प्रयोग कर सकते हैं। इसके अलावा ध्यान दीजिए यहाँ पर लिखा है जीरो पॉइंट सिक्स वेबर से घटकर जीरो पॉइंट फोर वेबर रह जाता है, तो ये आपको चुंबकीय फ्लक्स दिया गया है यहाँ पर ध्यान दीजिए। तो इसका मतलब इसे आप लिखेंगे फाइव वन, ये दिया गया है जीरो पॉइंट सिक्स वेबर। इसके अलावा फाइव टू ये आपको दिया गया है यहाँ पर जीरो पॉइंट फोर वेबर, इतना आपको दिया गया है। तो यहाँ पर कुंडली के सिरों के बीच प्रेरित विभवांतर आपको ज्ञात करना है। तो यहाँ पर प्रेरित विभवांतर या फिर इसे आप बोल सकते हैं यहाँ पर प्रेरित विद्युत वाहक बल, तो यहाँ पर आपको प्रेरित विभवांतर ज्ञात करना है। इसके अलावा धारा का मान जो है ज्ञात करना है। तो सबसे पहले आप यहाँ पर ज्ञात करेंगे डेल्टा फाई या फिर आप बोल सकते हैं डी फाई।
इसका मतलब होता है phi two minus phi one. तो फाई टू का मान है zero point four minus phi one का मान है ज़ीरो पॉइंट सिक्स। इसको जब आप घटाएंगे तो ये आ जाएगा माइनस का ज़ीरो पॉइंट टू, इतना आएगा वेबर। इस प्रकार से ये हो गया। तो सबसे पहले ध्यान दीजिए, आपको ज्ञात करना है पर प्रेरित विभवांतर या फिर बोल सकते हैं आप प्रेरित विद्युत वाहक बल। तो इसके लिए ध्यान दीजिए, फार्मूला प्रयोग करेंगे V बराबर माइनस एन, यहाँ पर आप लिखेंगे डी फाई बटे डी टी। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए माइनस एन का मान आप रखेंगे, ये हो जाएगा सौ, इसके बाद गुणे डी फाई, डी फाई का मान ज्ञात किया गया, ये माइनस ज़ीरो पॉइंट टू बटे डी टी, डी टी का मान है ज़ीरो पॉइंट वन, इतना हो गया। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए दशमलव से दशमलव कट जाएगा, ये दो आएगा, दो का आप इसमें जब गुणा करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा दो सौ, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो ये आ जाएगा दो सौ वोल्ट। तो ये आ गया यहाँ पर आपका प्रेरित विद्युत वाहक बल या फिर आप बोल सकते हैं प्रेरित विभवांतर। अब आपको इसमें ज्ञात करना है धारा, तो धारा के लिए ध्यान दीजिए, यहाँ पर फार्मूला यूज करेंगे आप आई बराबर ई बट्टे आर, या फिर आप इससे ऐसा लिख सकते हैं वी बट्टे आर. चाहे तो आप यहाँ पर ई बट्टे आर प्रयोग करेंगे या फिर आप लिख सकते हैं वी बट्टे आर, क्योंकि वी का मतलब प्रेरित विभवांतर और ई का मतलब प्रेरित विद्युत वाहक बल। तो ये आप लोग याद रखिएगा, चाहे तो आप ई बट्टे आर यूज कर सकते हैं या फिर आप यूज कर सकते हैं वी बट्टे आर. तो इसके अनुसार ध्यान दीजिए, ये हो जाएगा आई बराबर वी, इसका मान आपने ज्ञात किया है तो ये हो जाएगा दो सौ बट्टे आर का मान आपको दिया गया है, यहाँ पर देख सकते हैं तीन सौ, तो यहाँ पर ये आ जाएगा तीन सौ। तो यहाँ पर जो है दो ज़ीरो से ये दो ज़ीरो कट जाएंगे, यानी कि धारा का मान आ जाएगा दो बट्टे तीन एम्पियर। चाहे तो आप इतना लिखकर छोड़ सकते हैं या फिर यहाँ पर आप तीन से इसे भाग भी कर सकते हैं। तो ये यहाँ पर जो है इसका आंसर हो जाएगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए यहाँ पर अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन है कि एक कुंडली का क्षेत्रफल सौ सेंटीमीटर स्क्वायर है तथा इसमें चार सौ फेरे हैं। ज़ीरो पॉइंट टू ज़ीरो वेबर प्रति मीटर स्क्वायर का चुंबकीय क्षेत्र कुंडली के तल के लंबवत है। यदि चुंबकीय क्षेत्र ज़ीरो पॉइंट वन सेकंड से घटकर शून्य हो जाए, यहाँ पर ध्यान दीजिए चुंबकीय क्षेत्र जो है वो ज़ीरो पॉइंट वन सेकंड में घटकर कितना हो जाए, शून्य हो जाए। और पहले कितना दिया गया था, ये आपको दिया गया था, इससे घटकर कितना हो जाए, शून्य। तो कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल का मान ज्ञात कीजिए, यानी कि आपको ई का मान यहाँ पर ज्ञात करना है। और यदि कुंडली का प्रतिरोध चार ओम हो तो प्रेरित धारा यानी कि आई का मान भी आपको यहाँ पर ज्ञात करना है। सबसे पहले ध्यान दीजिए यहाँ पर क्षेत्रफल दिया गया है यानी कि ए, इसका मान आपको दिया गया है सौ सेंटीमीटर स्क्वायर, इतना हो गया। तो अब ध्यान दीजिए, इससे आप ऐसा लिख सकते हैं ए बराबर सौ गुणे दस की घात माइनस चार, इसे जब गुणा करेंगे तो ये बदल जाएगा मीटर स्क्वायर में। ये हो गया आपका क्षेत्रफल। फेरों की संख्या दी गई है यानी कि एन, इसका मान आपको दिया गया है चार सौ। इसके अलावा ध्यान दीजिए यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र दिया गया है यानी कि बी वन, क्योंकि ये प्रारंभिक है, यहाँ पर ये बी वन आप लिखेंगे इसे, तो यहाँ पर हो जाएगा बी वन बराबर आप यहाँ पर लिखेंगे ज़ीरो पॉइंट टू ज़ीरो वेबर प्रति मीटर स्क्वायर, और बाद में बताया गया यहाँ पर घट कर क्या हो जाता है शून्य, यानी कि बी टू का मान यहाँ पर क्या हो जाएगा शून्य हो जाएगा, ये आप लोग याद रखेंगे। इसके अलावा ध्यान दीजिए ज़ीरो पॉइंट वन सेकेंड में, तो इससे आप चाहे तो डी टी लिख सकते हैं या फिर आप यहाँ पर डेल्टा टी भी लिख सकते हैं। तो डी टी का मान आप मान लीजिए ज़ीरो पॉइंट वन सेकेंड। प्रतिरोध आपको दिया गया है आर बराबर चार ओम, इतना आपको दिया गया है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर ज्ञात करना है चुंबकीय फ्लक्स यानी कि डी फाई। फार्मूला इसका आप यहाँ पर प्रयोग करेंगे ए इंटू डी बी, यानी कि इसे आप ऐसा लिख सकते हैं ए डी बी का मतलब आप यहाँ पर प्रयोग करेंगे B two minus B one. तो ए का मान ध्यान दीजिए ये दिया गया है आपको यहाँ पर, इसे आप रखिए तो ये हो जाएगा सौ गुणे दस की घात माइनस चार, बी टू, बी टू का मान है zero minus B one, B one का मान आप लिखेंगे ज़ीरो पॉइंट टू ज़ीरो, इतना हो गया। यानी कि यहाँ पर ये ध्यान दीजिए ये आएगा सौ गुणे, यहाँ पर ध्यान दीजिए इसको आप घटाएंगे तो ये माइनस में आ जाएगा, यानी कि माइनस ज़ीरो पॉइंट टू ज़ीरो गुणे दस की घात माइनस चार। इसका जब आप सौ में गुणा करेंगे तो यहाँ पर ध्यान दीजिए ये माइनस टू यहाँ पर था और ज़ीरो, यानी कि यहाँ पर जब आप इसमें गुणा कर देंगे तो ये जो दशमलव लगा था दो अंकों पे ये इधर आ जाएगा, यानी कि ये आ जाएगा माइनस बीस गुणे दस की घात यहाँ पर हो जाएगा माइनस चार। तो ये चुंबकीय फ्लक्स आ गया यानी कि वेबर, इतना हो गया। अब आपको ज्ञात करना है इसमें विद्युत वाहक बल यानी कि ई, तो आप फार्मूला यूज करेंगे यहाँ पर ई बराबर माइनस एन डी फाई बट्टे डी टी, ये फार्मूला आपको यहाँ पर यूज़ करना है। तो अब ध्यान दीजिए ये हो जाएगा फिर ई बराबर माइनस एन, एन का मतलब फेरों की संख्या, ये आपको क्वेश्चन में दी गई है, आप देख सकते हैं फेरों की संख्या है चार सौ, तो यहाँ पर एन की जगह पर आपको प्रयोग करना है इसमें चार सौ गुणे डी फाई, इसका मान आपने ज्ञात किया है माइनस बीस गुणे दस की घात माइनस चार बट्टे डी टी, डी टी का मान आपको दिया गया है ज़ीरो पॉइंट वन, ये इतना हो गया। अब आपको यहाँ पर इसे जो है सॉल्व करना है, तो ई बराबर सबसे पहले ध्यान दीजिए माइनस माइनस मिलके प्लस हो जाएगा। इसके बाद जब इसका आप इसमें गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा दो चौको आठ, तीन ज़ीरो लग जाएंगे अब यहाँ पर इस प्रकार से गुणे दस की घात यहाँ पर दिया गया है माइनस चार, बट्टे में दिया गया है ज़ीरो पॉइंट वन। अगर आप यहाँ पर ध्यान दीजिए दशमलव काट दीजिए तो एक ज़ीरो पर और बढ़ जाएगा, यानी कि इससे आप ऐसा लिख सकते हैं ई बराबर आठ गुणे, ध्यान दीजिए कितने ज़ीरो हैं, एक दो तीन चार, तो इसका मतलब दस की घात चार ये बन जाएगा, और गुणे दस की घात यहाँ पर दिया गया है माइनस चार, तो दस की घात चार और दस की घात माइनस चार ये दोनों एक दूसरे को निरस्त कर देंगे, तो इसका मतलब ई बराबर यहाँ पर कितना बचेगा, आठ वोल्ट। तो ये आ जाएगा यहाँ पर विद्युत वाहक बल। एक आंसर आपका ये हो गया। इसके अलावा आपको ज्ञात करना है प्रेरित धारा, तो यहाँ पर आपको धारा ज्ञात करने के लिए प्रयोग करना है ई बटे आर. ध्यान दीजिए ये फार्मूला होता है आई बराबर ई बटे आर. तो ई का मान आपने ज्ञात किया है आठ बटे में आर, आर का मान आप क्वेश्चन में चेक कर लीजिए कितना दिया गया था, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये आर का मान आपको दिया गया है यहाँ पर फोर, तो अब आर की जगह पर आप ये वाला जो है मान रखेंगे तो यहाँ पर आएगा फोर। जब इससे आप भाग करेंगे तो ये जाएगा दो बार, यानी कि धारा आ जाएगी दो एम्पियर, ये यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए अगला क्वेश्चन, यहाँ पर दिया गया कि एक कुंडली में चुंबकीय फ्लक्स फाई बी निम्न समीकरण के अनुसार जो है समय टी के साथ बदल रहा है। यहाँ पर ये आपको चुंबकीय फ्लक्स दिया गया है मिली वेबर। चार सेकंड के बाद कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल की गणना कीजिए। तो ये आपको चुंबकीय फ्लक्स दिया गया है यहाँ पर, यानी कि फाई बी बराबर आपको दिया गया है फोर टी स्क्वायर प्लस यहाँ पर दिया गया है दस टी प्लस फाइव, इतना आपको दिया गया है। तो सबसे पहले आपको इसका जो है अवकलन कर देना है टी के सापेक्ष। तो जब आप अवकलन करेंगे तो ये हो जाएगा डी फाई बी बटे डी टी, यहाँ पर फोर, जब टी स्क्वायर का अवकलन करेंगे तो इसका अवकलन आ जाएगा टू टी, क्योंकि एक्स की पावर एन वाला फार्मूला यहाँ पर यूज़ किया जाएगा। इसके बाद प्लस यहाँ पर आ जाएगा दस, टी का अवकलन जो होगा वो यहाँ पर हो जाएगा वन, फाइव कांस्टेंट वैल्यू है तो इसका अवकलन ज़ीरो हो जाएगा, यानी कि डी फाई बी बटे डी टी बराबर यहाँ पर आएगा आठ टी और प्लस यहाँ पर हो जाएगा दस, इतना हो गया। अब इसके बाद ध्यान दीजिए यहाँ पर लिखा है चार सेकंड बाद, यानी कि टी का मान आपको दिया गया है फोर सेकेंड, तो टी किस जगह पे आप ये वाला मान रख दीजिए, तो डी फाई बी बटे डी टी बराबर आप चार यहाँ पर रखेंगे तो ये हो जाएगा आठ चौक बत्तीस, बत्तीस और दस मिल के आ जाएगा बयालीस, इतना हो गया। अब इसके बाद ध्यान दीजिए अगर यहाँ से आप ई बराबर ज्ञात करेंगे तो ई बराबर ये होता है माइनस डी फाई बी बट्टे डी टी। लेकिन अगर मान लीजिए आप यहाँ पर ई इसका विद्युत वाहक बल का जो है परिमाण ज्ञात कर रहे हैं तो यही मान जो है पॉजिटिव यानी कि धनात्मक ले सकते हैं इस प्रकार से डी टी। अगर आप इसका परिमाण ज्ञात करेंगे तो यहाँ पर ये माइनस चिन्ह हट जाएगा। तो अब ध्यान दीजिए डी फाइव बी बटे डी टी, इसका मान आपने ज्ञात किया है बयालीस, तो ये आ जाएगा बयालीस, इतना हो गया। अब ध्यान दीजिए यहाँ पर जो ये मान आपको दिया गया था ये मिली वेबर में दिया गया था, तो इसलिए यहाँ पर जो मान आएगा वो मिली वोल्ट में आएगा। तो यहाँ पर आप लिखेंगे मिली वोल्ट, ये यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन है कि एक हज़ार फेरों वाली एक कुंडली में दो दशमलव पाँच एम्पियर की दिष्ट धारा प्रवाहित करने पर कुंडली से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स जो है one point four into ten की पावर माइनस फोर वेबर है। कुंडली का प्रेरकत्व क्या है? प्रेरकत्व को हम लोग लिखते हैं एल से, इसका मान आपको ज्ञात करना है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए एक हज़ार फेरों वाली एन का मान आपको दिया गया है एक हज़ार, इसके अलावा ध्यान दीजिए दो दशमलव पाँच एम्पियर की दिष्ट धारा आई बराबर दो दशमलव पाँच एम्पियर इतना हो जाएगा। और चुंबकीय फ्लक्स यानी कि फाई, इसका मान जो दिया गया है वो दिया गया है one point four into ten की पावर माइनस फोर, चुंबकीय फ्लक्स आप फाई बी लिख सकते हैं यहाँ पर वेबर, इतना हो गया। तो ध्यान दीजिए फार्मूला होता है एल बराबर एन फाई बी बट्टे आई। आप इसमें मान रखिए, एन का मान हो जाएगा एक हज़ार, फाई बी इसका मान हो जाएगा one point four into ten की पावर माइनस फोर बट्टे आई इसका मान हो जाएगा दो दशमलव पाँच। तो यहाँ पर ये दशमलव से दशमलव कट जाएगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए एल बराबर, जब आप यहाँ पर पच्चीस से इसको भाग करेंगे एक हज़ार को तो पच्चीस चौको सौ, इसके बाद ज़ीरो लग जाएगा, गुणे यहाँ पर दिया गया है चौदह गुणे दस की घात माइनस चार, इतना हुआ। एल बराबर इसका आपको इसमें गुणा करना है तो ज़ीरो, यहाँ पर ये हो जाएगा चार चौक सोलह, चार एक कम चार, चार और एक मिलके हो जाएगा पाँच, इतना हो गया, गुणे दस की घात माइनस चार, इतना हुआ। तो अभी इस संख्या में जो दशमलव होगा वो यहाँ पर होगा, यानी कि ज़ीरो के बाद। अगर ये दशमलव हम लोग एक अंक इस तरफ ले आए तो यहाँ पर ध्यान दीजिए एल बराबर यहाँ पर हो जाएगा छप्पन, ये दशमलव जब आप एक अंक इधर लाएंगे तो गुणे दस की घात जहाँ पर माइनस चार दिया गया था, अब इसमें प्लस का वन ऐड हो जाएगा, इधर लाने पर घात जो है प्लस में बढ़ती है, तो ये हो जाएगा यहाँ पर छप्पन गुणे दस की घात माइनस तीन। यहाँ पर आप प्रेरकत्व तो ज्ञात कर रहे हैं इसलिए यहाँ पर आप लिखेंगे हेनरी। चाहे तो आप इतना लिख सकते हैं या फिर ध्यान दीजिए आप इसे ऐसा लिख सकते हैं छप्पन मिली हेनरी। दस की घात माइनस तीन को आप मिली में बदल दीजिए तो छप्पन मिली हेनरी, ये यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए अगला क्वेश्चन है कि किसी कुंडली में 0.1 सेकेंड में धारा शून्य से बढ़कर 5 एम्पियर हो जाती है, जिससे 20 वोल्ट का प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है। कुंडली का स्वप्रेरण गुणांक ज्ञात कीजिए। स्वप्रेरण गुणांक यानी कि एल, इसका मान आपको ज्ञात करना है। 20 वोल्ट का प्रेरित विद्युत वाहक बल ई बराबर दिया गया है 20 वोल्ट। इसके अलावा 0.1 सेकेंड में ये यहाँ पर D T zero point one second, धारा ध्यान दीजिए यहाँ पर शून्य से बढ़कर पाँच एम्पियर, यानी कि अगर धारा में परिवर्तन आप ज्ञात करेंगे तो शून्य माइनस फाइव यानी कि ये आ जाएगा माइनस फाइव एम्पियर, इतना हो गया। अब आप यहाँ पर फार्मूला यूज करेंगे ई बराबर माइनस एल, यहाँ पर हो जाएगा डी आई बटे डी टी। अब आपको इसमें मान रखना है तो ई का मान दिया गया है बीस, यहाँ पर हो जाएगा बीस बराबर माइनस एल आपको ज्ञात करना है डी आई, इसका मान ध्यान दीजिए दिया गया है माइनस फाइव बटे डी टी, इसका मान है ज़ीरो पॉइंट वन इतना दिया गया है। अब ध्यान दीजिए अगर यहाँ पर हम लोग ये दशमलव कैंसिल कर दें तो ऊपर एक ज़ीरो बढ़ जाएगा, यानी कि यहाँ पर ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और यहाँ से आप एल ज्ञात करेंगे तो पचास इधर आएगा तो ये हो जाएगा बीस बट्टे में आ जाएगा पचास, ज़ीरो से ज़ीरो कट जाएगा। एल बराबर जब पाँच से आप दो को भाग करेंगे तो ज़ीरो पॉइंट फोर हेनरी, ये यहाँ पर जो है प्रेरकत्व आ जाएगा, यानी कि ये यहाँ पर जो है इसका आंसर हो जाएगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए यहाँ पर अगला क्वेश्चन, एक कुंडली का स्वप्रेरण गुणांक 10 मिली हेनरी है। स्वप्रेरण गुणांक यानी कि एल बराबर दिया गया 10 मिली हेनरी, इससे आप चेंज करेंगे यहाँ पर तो 10 गुणे 10 की घात माइनस तीन से गुणा हो जाएगा और ये बदल जाएगा हेनरी में। इसमें वैद्युत धारा 5 मिली सेकेंड में 5 एम्पियर से 15 एम्पियर हो जाती है, यानी कि अगर धारा में परिवर्तन हम लोग देखें तो 5 से 15 यानी कि 5 माइनस पंद्रह, तो ये आ जाएगा माइनस का 10 एम्पियर, ये धारा में परिवर्तन हो गया। समय आपको दिया गया है डी टी बराबर यहाँ पर पाँच मिली सेकेंड, पाँच मिली सेकेंड, इसको बदलेंगे यहाँ पर तो पाँच गुणे दस की घात माइनस तीन से गुणा हो जाएगा और ये सेकेंड में आ जाएगा, इतना हुआ। यहाँ पर आपको ज्ञात करना है प्रेरित विद्युत वाहक बल ई बराबर माइनस एल डी आई बट्टे डी टी, तो ये हो जाएगा माइनस एल का मान आपको दिया गया है दस गुणे दस की घात माइनस तीन इतना हो गया, गुणे डी आई इसका मान माइनस दस बटे डी टी, ये हो जाएगा पाँच गुणे दस की घात माइनस तीन, इससे ये कैंसिल हो गया। पाँच से आप इसको कैंसिल करिए, पाँच दूनी दस इतना आ गया, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और दस दूनी बीस, यानी कि ई बराबर आ जाएगा बीस वोल्ट। तो ये यहाँ पर जो है इसका आंसर हो जाएगा। इसके बाद ध्यान दीजिए अगला क्वेश्चन, यहाँ पर दिया गया है पाँच हेनरी के एक प्रेरक में 0.1 सेकंड में धारा 12 एम्पियर से बदलकर सात एम्पियर हो जाती है। 12 एम्पियर से बदलकर सात एम्पियर हो जाती है। तो सबसे पहले ध्यान दीजिए पाँच हेनरी के प्रेरक यानी कि एल बराबर आपको दिया गया है यहाँ पर पाँच हेनरी, 0.1 सेकंड में यानी कि डी टी बराबर 0.1 सेकंड। इसके बाद धारा में परिवर्तन यानी कि डी आई बराबर, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए 12 एम्पियर से बदल कर सात एम्पियर, अब की बार धारा घट रही है इसलिए यहाँ पर जब परिवर्तन ज्ञात करेंगे तो सात माइनस बारह यानी कि ये आ जाएगा माइनस का फाइव एम्पियर। अब आप फार्मूला यूज करेंगे ई बराबर माइनस एल डी आई बटे डी टी, तो ई बराबर माइनस यहाँ पर आप एल का मान रखेंगे, एल का मान दिया गया है पाँच, डी आई इसका मान हो जाएगा माइनस पाँच बटे डी टी ज़ीरो पॉइंट वन, तो यहाँ पर पॉइंट कैंसिल कर दीजिए, ज़ीरो बढ़ जाएगा। इसका गुणा करेंगे तो ये आ जाएगा दो सौ पचास वोल्ट, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ये यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए अगला क्वेश्चन है कि आठ मिली हेनरी प्रेरकत्व वाली कुंडली में दो एम्पियर की वैद्युत धारा है, कुंडली के भीतर चुंबकीय क्षेत्र में कितनी ऊर्जा संचित है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए मिली हेनरी, ये आपको प्रेरकत्व दिया गया है, एल बराबर आठ मिली हेनरी। इससे अगर आप बदलेंगे तो आठ गुणे मिली को बदलने के लिए दस की घात माइनस तीन से गुणा करेंगे। यहाँ पर दो एम्पियर की वैद्युत धारा यानी कि आई नॉट, धारा का शिखर मान यहाँ पर आपको दिया गया दो एम्पियर, इतना आपको दिया गया है। और यहाँ पर कितनी ऊर्जा संचित होगी, यू का मान आपको ज्ञात करना। तो फार्मूला होता है यू बराबर half L I naught square, ये फार्मूला होता है। तो यू बराबर यहाँ पर हो जाएगा एक बट्टे दो गुणे एल का आप मान रखेंगे आठ गुणे दस की घात माइनस तीन, इतना हो जाएगा। आई नॉट स्क्वायर यानी कि गुणे दो का स्क्वायर, तो दो का स्क्वायर का मतलब ये कट जाएगा इससे, आठ दूनी यहाँ पर आएगा सोलह गुणे दस की घात माइनस तीन, ये यू का मान आ गया यानी कि जूल।
चाहे तो आप इतना छोड़ दीजिए या फिर इसे आप मानक रूप में लिखिए। मानक रूप में लिखने का मतलब दशमलव एक अंक के बाद होना चाहिए, यानी कि इसे आप ऐसा लिखेंगे वन पॉइंट सिक्स। तो अभी ये दशमलव यहाँ पर है, यानी कि सिक्स के बाद आपको दशमलव एक अंक इधर लाना है, इधर लाएंगे तो घात प्लस में वन बढ़ जाएगी, यानी कि गुणे दस की घात जब यहाँ पर प्लस वन करेंगे तो ये आ जाएगा माइनस का दो जूल। ये यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए क्वेश्चन है कि यदि किसी ट्रांसफार्मर की प्राथमिक कुंडली में धारा 0.8 एम्पियर से 0.2 एम्पियर तक 4 मिली सेकेंड में घट जाती है, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए बात हुई है प्राथमिक कुंडली की, इसका मतलब आप लिखेंगे यहाँ पर डी आई वन यानी कि प्राथमिक कुंडली में धारा में परिवर्तन, तो 0.8 एम्पियर से 0.2 एम्पियर यानी कि 0.2 माइनस ज़ीरो पॉइंट एट करेंगे तो ये आ जाएगा यहाँ पर माइनस का 0.6 एम्पियर। ये हो गई धारा मिली सेकेंड में घट जाती है, ये आपको समय दिया गया यानी कि डी टी चार मिली सेकेंड, इससे बदलेंगे तो ये हो जाएगा चार गुणे दस की घात माइनस तीन सेकेंड। तो द्वितीयक कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल की गणना कीजिए, यानी कि ई टू का मान आपको ज्ञात करना है। तो यहाँ पर लिखा है ध्यान दीजिए अन्योन्य प्रेरण गुणांक यानी कि एम का मान आपको दिया गया है one point seven six henry इतना। तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर आप फार्मूला यूज़ करेंगे ई टू बराबर माइनस एम, इसके बाद हो जाएगा डी आई वन बटे डी टी इतना। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए ई टू बराबर माइनस एम का मान आपको दिया गया है वन पॉइंट सेवन सिक्स गुणे डी आई वन, इसका मान है माइनस ज़ीरो पॉइंट सिक्स बटे डी टी, इसका मान है चार गुणे दस की घात माइनस तीन, इतना आपको यहाँ पर दिया गया है। तो इससे आपको यहाँ पर सॉल्व करना है, तो ये हो जाएगा ध्यान दीजिए minus one point seven six into, अब यहाँ पर ध्यान दीजिए इससे इसमें गुणा करेंगे तो ये माइनस बदल जाएगा प्लस में ज़ीरो पॉइंट सिक्स बट्टे फोर, इसको आप ऊपर ले जाइए तो गुणे दस की घात माइनस तीन था, ये ऊपर जाने पर हो जाएगा प्लस तीन, इतना हो गया। अब अगर इसको हम लोग चार से कैंसिल करें तो ध्यान दीजिए चार एक कम चार, इसको कैंसिल करेंगे तो यहाँ पर ये आएगा पॉइंट चार चौक सोलह, इसके बाद एक बचेगा फिर चार चौक सोलह, तो यहाँ पर ये आ जाएगा zero point four four into Zero point six into ten की पावर थ्री का मतलब आप लिख सकते हैं यहाँ पर एक हज़ार। अब इसका आप गुणा करेंगे तो छः चौको चौबीस, फिर छः चौको चौबीस, चौबीस और दो मिल के हो जाएगा छब्बीस। एक अंक पर दशमलव यहाँ पर है, दो अंक पे यहाँ है, तीन अंक पर दशमलव लग जाएगा, गुणे यहाँ पर आ जाएगा एक हज़ार। इस एक हज़ार का जब इसमें गुणा कर देंगे तो यहाँ पर आ जाएगा दो सौ चौंसठ। आप विद्युत वाहक बल ज्ञात कर रहे थे इसलिए यहाँ पर हो जाएगा वोल्ट, ये यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए, यहाँ पर ये क्वेश्चन दिया गया कि जब एक प्राथमिक कुंडली में धारा शून्य से दो एम्पियर तीन सौ मिली सेकेंड में परिवर्तित की जाती है तो द्वितीयक कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल 0.80 वोल्ट है, तो दोनों कुंडलियों के बीच अन्योन्य प्रेरण गुणांक की गणना कीजिए। सबसे पहले ध्यान दीजिए, यहाँ पर ये प्राथमिक कुंडली में धारा में परिवर्तन आपको दिया गया है, यानी कि डी आई वन. इसके अलावा 300 मिली सेकेंड ये समय दिया गया है, यानी कि डी टी। विद्युत वाहक बल दिया गया है, यानी कि ई टू, और यहाँ पर अन्योन्य प्रेरण गुणांक यानी कि एम का मान ज्ञात करना, तो आप फार्मूला यूज करेंगे ई टू बराबर माइनस एम डी आई वन बटे डी टी। यहाँ पर आपको सभी मान दिए गए हैं, ई टू दिया गया है, D I one D T, M आपको ज्ञात करना है। तो अब आप इससे स्वयं सॉल्व करेंगे। अगर किसी प्रकार की कोई समस्या होगी तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो अगर आप सभी को ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद।